गहलोत से बगावत के तीन साल, पायलट को आला कमान की नजदीकी और प्रतिष्ठा तो मिली, लेकिन अब भी पद का इंतजार। क्या चुनावी समर में पायलट होंगे महत्वपूर्ण भूमिका में? देखिए यह खास रिपोर्ट।
आज भी राजस्थान कांग्रेस के इतिहास में बगावत के रूप में हमेशा के लिए दर्ज किया जाएगा। ऐसी बगावत जिसके चलते प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री sachin pilot को दोनों पदों से हाथ धोना पड़ा। हालाँकि तीन सालों में कई बैठकें, सुलह और समझौते तो हुए, लेकिन आज भी पायलट के हाथ खाली हैं। उन्हें पार्टी में प्रतिष्ठा तो मिली, लेकिन कोई पद नहीं मिला। sachin pilot ने तीन साल पहले जुलाई 2020 में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नेतृत्व को मानने से इनकार किया था और नाराज होकर अपने सहयोगी 18 विधायकों के साथ मानेसर चले गए थे। बहरहाल अब पायलट के बगावत के तीन साल पूरे हो चुके हैं। इन तीन सालों में sachin pilot पार्टी के लिए लगातार स्टार प्रचारक के तौर पर काम करते दिखे। राहुल गांधी ने पायलट को कई मौकों पर गले लगाया और साथ भी रखा, लेकिन गंवाए गए पद आज तक उन्हें नहीं मिला। सरकार बचाने की कवायद। राजस्थान में आज से तीन साल पहले 10 जुलाई 2020 से ही बगावत की कहानी शुरू हुई थी। 10 जुलाई को एसीबी ने राजद्रोह के मामले में sachin pilot को नोटिस दिया था। हालाँकि पायलट के साथ ही गवाही के लिए सीएम अशोक गहलोत को भी ये नोटिस दिया गया था। इस पर पायलट जयपुर लौटकर नहीं आए, बल्कि उन्होंने अपने समर्थक 18 विधायकों को मानेसर के होटल में शिफ्ट कर दिया। 13 जुलाई को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी अपने समर्थक सभी विधायकों को बाड़ाबंदी में भेज दिया। सरकार बचाने की यह कवायद चौंतीस दिनों तक चली और गंवाने पड़े थे पद। जयपुर से जैसलमेर होटल होते हुए जदोजहद 10 अगस्त को प्रियंका गांधी और अहमद पटेल के साथ पायलट कैंप के सुलह तक भी पहुँची, जो जयपुर लौटने और 14 अगस्त 2020 को राजस्थान विधानसभा में बहुमत साबित करने तक चली। इन 34 दिनों के बाद वो हुआ जो राजस्थान में कांग्रेस के इतिहास में संभवतः पहली बार हुआ होगा। प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री sachin pilot, यूथ कांग्रेस अध्यक्ष मुकेश भाकर, सेवा दल अध्यक्ष राकेश पारिक, रमेश मीणा और विश्वेंद्र सिंह को उनके पदों से बर्खास्त किया गया। आज भी पायलट खाली हाथ। बगावत के आरोप के चलते sachin pilot को उनके प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री पदों से तुरंत प्रभाव से हाथ धोना पड़ा था। हालाँकि कांग्रेस आला कमान के साथ हुए समझौते पर उनकी पार्टी में तो वापसी हो गई, लेकिन आज भी sachin pilot को ना तो सरकार में और ना ही राजस्थान में कांग्रेस संगठन का पद मिला। तीन साल से लगातार sachin pilot अपनी बात कांग्रेस आला कमान के सामने रख रहे हैं और अब उसका नतीजा भी दिखाई दे रहा है। sachin pilot ने भी अशोक गहलोत के साथ अपने पुराने सभी विवादों को भूलकर आगे बढ़ने का निर्णय लिया है। मिल सकता है अहम पद। राहुल गांधी और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने जिस तरह sachin pilot को तवज्जो दी है, उससे साफ लग रहा है कि उन्हें आने वाले दिनों में राजस्थान के विधानसभा चुनाव से पहले कोई महत्वपूर्ण पद दिया जाएगा। अब इस बात के आसार ज़्यादा हैं कि उन्हें राष्ट्रीय कांग्रेस में महासचिव कांग्रेस वर्किंग कमेटी और कांग्रेस इलेक्शन कमेटी में कोई पद देकर राजस्थान चुनाव में शामिल कर लिया जाएगा। अब इंतजार है जब पायलट को कोई पद देकर वापस congress party में स्थापित किया जाए। जुलाई 2020 को राजस्थान कांग्रेस के इतिहास में बगावत के रूप में हमेशा के लिए दर्ज किया जाएगा। ऐसी बगावत जिसके चलते प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री sachin pilot को दोनों पदों से हाथ धोना पड़ा। हालांकि तीन सालों में कई बैठकें, सुलह और समझौते तो हुए, लेकिन आज भी पायलट के हाथ खाली हैं। उन्हें पार्टी में प्रतिष्ठा तो मिली, लेकिन कोई पद नहीं मिला। sachin pilot ने तीन साल पहले जुलाई 2020 में मुख्यमंत्री ashok gehlot के नेतृत्व को मानने से इनकार किया था और नाराज होकर अपने सहयोगी 18 विधायकों के साथ मानेसर चले गए थे। बहरहाल अब पायलट के बगावत के तीन साल पूरे हो चुके हैं। इन तीन सालों में sachin pilot पार्टी के लिए लगातार स्टार प्रचारक के तौर पर काम करते दिखे। राहुल गांधी ने पायलट को कई मौकों पर गले लगाया और साथ भी रखा, लेकिन गंवाए गए पद आज तक उन्हें नहीं मिला। सरकार बचाने की कवायद। राजस्थान में आज से तीन साल पहले 10 जुलाई 2020 से ही बगावत की कहानी शुरू हुई थी। 10 जुलाई को एसीबी ने राजद्रोह के मामले में sachin pilot को नोटिस दिया था। हालांकि पायलट के साथ ही गवाही के लिए सीएम ashok gehlot को भी ये नोटिस दिया गया था। इस पर पायलट जयपुर लौटकर नहीं आए, बल्कि उन्होंने अपने समर्थक 18 विधायकों को मानेसर के होटल में शिफ्ट कर दिया। 13 जुलाई को मुख्यमंत्री ashok gehlot ने भी अपने समर्थक सभी विधायकों को बाड़ाबंदी में भेज दिया। सरकार बचाने की यह कवायद 34 दिनों तक चली और गंवाने पड़े थे पद। जयपुर से जैसलमेर होटल होते हुए जदोजहद 10 अगस्त को प्रियंका गांधी और अहमद पटेल के साथ पायलट कैंप के सुलह तक भी पहुंची, जो जयपुर लौटने और 14 अगस्त 2020 को राजस्थान विधानसभा में बहुमत साबित करने तक चली। इन 34 दिनों के बाद वो हुआ जो राजस्थान में कांग्रेस के इतिहास में संभवतः पहली बार हुआ होगा। प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री sachin pilot, यूथ कांग्रेस अध्यक्ष मुकेश भाकर, सेवा दल अध्यक्ष राकेश पारिक, रमेश मीणा और विश्वेंद्र सिंह को उनके पदों से बर्खास्त किया गया। आज भी पायलट खाली हाथ। बगावत के आरोप के चलते sachin pilot को उनके प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री पदों से तुरंत प्रभाव से हाथ धोना पड़ा था। हालांकि कांग्रेस आला कमान के साथ हुए समझौते पर उनकी पार्टी में तो वापसी हो गई, लेकिन आज भी sachin pilot को ना तो सरकार में और ना ही राजस्थान में कांग्रेस संगठन का पद मिला। तीन साल से लगातार sachin pilot अपनी बात कांग्रेस आला कमान के सामने रख रहे हैं और अब उसका नतीजा भी दिखाई दे रहा है। sachin pilot ने भी ashok gehlot के साथ अपने पुराने सभी विवादों को भूलकर आगे बढ़ने का निर्णय लिया है। मिल सकता है अहम पद। राहुल गांधी और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने जिस तरह sachin pilot को तवज्जो दी है, उससे साफ लग रहा है कि उन्हें आने वाले दिनों में राजस्थान के विधानसभा चुनाव से पहले कोई महत्वपूर्ण पद दिया जाएगा। अब इस बात के आसार ज़्यादा हैं कि उन्हें राष्ट्रीय कांग्रेस में महासचिव, कांग्रेस वर्किंग कमेटी और कांग्रेस इलेक्शन कमेटी में कोई पद देकर राजस्थान चुनाव में शामिल कर लिया जाएगा। अब इंतजार है जब पायलट को कोई पद देकर वापस congress party में स्थापित किया जाए।